वेलकम टू कोकिंग वदुगर की रत आज हम बनाएंगे वैज बिर्यानी बहुत ही इजी तरीके के जाद चलिए हमारी वैज बिर्यानी बनाना हम शुरू करते हैं हमारे यूट्यूब चानल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हमारी लीटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए वैज बिर्यानी बनाने के लिए सबसे पहले हमने यह चावाल लिए हैं आप कोई से भी चावाल ले सकते हैं यह हमने एक कटोरी चावल लिया है, यह हमने लिया हरे मटर एक कटोरी, यह हमने थोड़ी सी गाजर लिया है, यह थोड़ा से लिया हमने प्याज, यह हमने लिया है एक कडाही, इसमें डालेंगे हम ओल, आपको इसा भी ओल यूज़ कर सकते हैं, अब इसमें डालेंगे हम दो 1 tablespoon जीरह डालेंगे इसमें, एक पर अच्छे से ही लादेंगे, अभी हम इसे डाल देंगे प्यास, अच्छे से मिक्स कर देंगे हम, अभी 2 मिनिट हो गया है, इसमें भी डाल देंगे हम गाजर, साथ में हम हारे मटर भी डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे हम, अब इसमें डालेंगें हाफ टेबल स्पून नमक, नमक आप एमने टेस्ट के रेकॉर्डिंग जादा कम कर सकते हैं हाफ टेबल स्पून रचली पौडर, हाफ टेबल स्पून किचन किंग मसाला, थोड़ी सिसमें डालेंगें हाल्दी कलर के लिए, थोड़ा सा गरम मसाला, अब इसमें मिक्स कर लेंगे मसाले को, मसाला हमारा अच्छे से पक चुका है, अब इसमें डालेंगें पानी, एक बड़ा किलास पानी डालेंगे, पानी आप जादा कम कर सकते हैं चावल की कुवाटिटी के हिसाब से, अब इसे एक बार हिला देंगें, चावल को हमने धोलिया था, अब इसमें डाल देंगें चा पांच मिनिट के लिए, पांच मिनिट होगे एक बार चेक कर लेते हैं, उबाल आ रहा है अच्छे से, उपर से कवर कर देंगे दो मिनिट के लिए, दो मिनिट हो गए हैं ये देखिए, पानी पहले से कम हो चुका है, उपर से हम कवर कर देंगे इसे, अभी हम पानी चक करेंगे, पानी अल्मोस्ट सुक चुका है, एक बार हिलाके अच्छे से, उपर से हम इसे कवर कर देंगे, अभी ग्यास को हम बन कर देंगे, इसे हम कोलेंगे 10 से 15 मिनिट के बाद, दस से पंद्रा मिनिट हो गए है ये लेखे मारे चावल कितने अच्छे बने है सारा पानी अच्छे से सुख चुका है अभी चावल की हम करते हैं प्लेटिंग इसके उपर डालेंगे हम थोड़ा सा हरा धनिया गानिशिंग के लिए ये लेखे मारी वेज बिर्यानी बनके रेड़ी है बहुत ही अच्छी बनी है बहुत ही ठेसी बनी है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीज़े शेयर की जटमेंट कीज़े थैंक्स वाबची